जय माता दी। आप सभी को नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। सभी की नवरात्रि मंगलमयी हो, सबकी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएं, सबके दुख कष्ट परेशानियां समस्याएं सब समाप्त हो जाएं नवरात्रि के समापन के साथ ही। आती हूँ अपने उपाय पर, जो कि मैं आपको बता रही हूँ। बहुत आसान सा उपाय, ऐसा उपाय जिसमें आपको ज़्यादा को पूजा पाठ करने की ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा क्या पूजा पाठ करने की ज़रूरत है ही नहीं इसमें। हाँ, आप ईश्वर को याद कर सकते हैं, माता रानी को याद कर सकते हैं, मन ही मन सब कुछ याद कर सकते हैं, लेकिन बैठकर कहीं कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं होगी आज के हमारे मेन उपाय में। उसके साथ ही छोटे छोटे दो उपाय ऐसे बताऊंगी जिसमें भी कोई ज़्यादा पूजा पाठ की ज़रूरत नहीं है। लेकिन सबसे पहले मेन उपाय की बात करते हैं। जिन बच्चों के विवाह में देरी हो रही है या जिन बच्चों के विवाह योग नहीं बन रहे हैं, बहुत सुनहरी मौका है। आ, साल में दो बार ही आता है। माता रानी पृथ्वी पर आई हुई हैं आप सबको शुभ आशीर्वाद देने के लिए। सबके घरों में विराजमान है माता रानी ज्योति के रूप में। जिन जिनके घरों में अखंड ज्योति प्रज्वलित हो रही है उनके तो माता रानी खुद उपस्थित हैं ही, और जिनके सुबह शाम दीपक प्रज्वलित किया जाता है उनके भी माता रानी सुबह शाम आती है। आपकी सबकी मनोकामना पूर्ति के लिए, आपकी सबकी भावना देखने के लिए, आपकी सबकी श्रद्धा देखने के लिए, आपकी सबकी इच्छाएं पूर्ण करने के लिए। तो ऐसे में माता रानी का व्रत उपवास अगर आप नहीं भी कर पा रहे हैं तो चिंता ना करें, वो सब कुछ जानती है और आप जो भी मन में धारणा करते हैं उसको याद करते हुए वो सारी आपकी पूर्ण कर देती है। बच्चों के विवाह में देरी हो रही है, माता पिता परेशान हैं, नहीं कर पाते कुछ भी, कोई पूजा आराधना पाठ होता ही नहीं है जल्दी जल्दी। एक तो मन वैसे ही उदास रहता है, मन में ये रहता है कि कुछ नहीं होता, कितना भी कुछ करके देख लिया फिर भी नहीं हो रहा है। एक तो ये बातें मन में रहती हैं, ऊपर से अगर कुछ करना हो तो फिर वो ऐसे होता है कि जैसे हम आजमा रहे हैं कि पता नहीं होगा कि नहीं होगा, ये भावना और मन में रहती है। तो ये ऐसी भावनाएं मन से निकाल दें इन दिनों में, <clears throat> क्योंकि बहुत ही पवित्र और तेजों में दिन चल रहे हैं। बहुत शक्ति है इन दिनों में, पूरे ब्रह्मांड में एक शक्ति छाई हुई है, फैली हुई है पूरे में ब्रह्मांड में, और आपके घरों में तो है ही। जबकि आपने माता रानी का कलश स्थापना की है या माता रानी की पूजा सुबह शाम कर रहे हैं। क्या करें आप? बच्चे कर रहे हों तो वो कर लें इस उपाय को, माता पिता कर रहे हों तो कर लें इस उपाय को। कुछ नहीं चाहिए आपको, चाहिए एक पान का पत्ता, बस एक पान का पत्ता आपको चाहिए सिर्फ। और कोई भी दिन हो माता रानी का, दिन में कर लें इस उपाय को। इस उपाय को मैं रात्रि में करने के लिए नहीं कह रही हूँ, क्योंकि इसको दिन में ही किया जाना सही है। हाँ, इतना ज़रूर देख लीजिएगा राहु काल ना हो, ऐसे में राहु काल के समय मत करने जाइएगा इस उपाय को। आपको एक पान का पत्ता ले लेना है, बाजार से ले आए पहले से ही। जिस दिन भी नौमी तक, रामनवमी तक आपका मन करे उसी दिन आप एक पान का पत्ता ले आएँ। माता पिता या बच्चे अपनी मनोकामना पूर्ति की मन ही मन प्रार्थना करते हुए पत्ता ला के उसके ऊपर रखें। आप थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा धनिया रख लें उसके ऊपर, यानी कि आपको कितना कहूँ कि एक चम्मच साबुत धनिया। धनिया देख लेना आप, थोड़ा सा प्लेट में डाल के ये देख लेना कि जो जिस धनिए के बीज के दो फाड़ हो गए हों, दो टुकड़े हो गए हों, उसको निकाल दें। और जो साबुत साबुत धनिया हो, यानी कि जुड़ा हुआ आपस में, वो धनिए के दाने हों उतने, लगभग एक चम्मच, इससे ज़्यादा नहीं, इतना धन, एक चम्मच धनिया उस पर साबुत। और उसके ऊपर पत्ता भी देख लीजिएगा आप, पत्ता भी कटा फटा ना हो। कई बार क्या होता है कि दुकान से जब हम लेते हैं तो कई बार ध्यान ही नहीं जाता है और दुकान वाला कागज़ में लपेट के हमको पकड़ा देता है। घर आके हम देखते हैं डंडी टूटी हुई है, पत्ता कहीं से थोड़ा सा खंडित हुआ हुआ है। इस बात का आप दुकान पर ही ध्यान कर लीजिएगा। तो उसके ऊपर धनिया रखने के बाद अब रखिए दो साबुत फूल वाले Loung. इसके ऊपर दो साबुत फूल वाले Loung रख लीजिए, धनिया और Loung दोनों रखने के बाद। अब आपको अपने घर में ही, आप कैसे भी कंडीशन में बैठे हैं, चाहे कहीं भी बैठे हैं, बेड पर बैठे हैं, नीचे बैठे हैं, कुछ भी बैठे हैं, उस सामान को लेकर पूजा घर में बैठे हैं, जहाँ भी बैठे हैं आप, अब पहले तो उस पत्ते को अपने हाथ में लेके मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करें ईश्वर से, माता रानी से कि हमारी मनोकामना तुरंत पूर्ण हो। जो भी व्याधियाँ हैं, जो भी परेशानियाँ हैं विवाह में, जन्म कुंडली में जितने भी दोष बने हुए हैं, पूर्व कर्मों के दोष होते हैं। देखिए, इस बात को मान के चलिए, आप ये बात कभी भी किसी पर दोष नहीं दे सकते, ना अन्य लोगों पर दे सकते हैं आप, ना ईश्वर पर दे सकते हैं कि हमारे विवाह में देरी हो रही है। हाँ, माध्यम ज़रूर बन जाते हैं कुछ लोग रिश्ता तुड़वाने के, रिश्ता कैंसिल करवाने के, बात आपकी चलने ही नहीं देते आगे, बीच में कैंसिल, वो माध्यम बनते हैं, लेकिन होते हैं आपके कर्म जो आपके बीच में अड़चने लगाते हैं। आपकी जन्म कुंडली में ही दोष बने हुए होते हैं ऑलरेडी आपके जन्म से ही, कि वो आपके इस विवाह की प्रक्रिया को पूरा नहीं होने देते। तो आप ईश्वर से वही प्रार्थना करें कि हमने जो भी कुछ किया हो वो हमें माफ़ कर दें। माता पिता हो तो कहें कि हमारे बच्चों ने जो भी कर्म किए हुए हों वो माफ़ कर दें और बच्चों के विवाह योग तुरंत बने, तुरंत विवाह तय हो जाए, ऐसी प्रार्थना करते हुए बस इस पत्ते को आप किसी चीज़ में रख लीजिए, पॉलीथीन की थैलियाँ आती हैं उसमें रख लीजिए, किसी लिफाफे में रख लीजिए, रख के और जहाँ पानी बहता हो अपनी मनोकामना पूर्ति कर की प्रार्थना करते हुए वहाँ पर बहा के आ जाएं। इसको इसको पानी में प्रवाहित करके आना है। दो Loung और ऊपर साबुत धनिया बिना टूटा फूटा रख के, बिना कटा फटा पत्ता लेके उसके ऊपर रख के पानी में प्रवाहित करके आना है इसको। अब आप ये कहोगे कि पानी हमारे नज़दीक नहीं है प्रवाहित करने के लिए, तो मैं कहूँगी थोड़ा कष्ट उठाइए, ये दिन बाद में पूरे छः महीने बाद आएंगे और आपको एक बार कष्ट उठा लीजिए, मोटरसाइकिल पर बैठ के, किसी भी साधन से, टेम्पो पर बैठ के चले जाइए और जहाँ पानी की व्यवस्था हो थोड़ा सा बहने की, वहाँ पानी में प्रवाहित करके आ जाइए। सिर्फ एक बार आप देखेंगे आपके तुरंत विवाह योग बन जाएंगे। इसके साथ ही मैं आपको एक काम और कहूँगी कि ये भी काम ऐसा ही जुड़ता हुआ है और तुरंत विवाह योग बनाने वाला है। शीघ्र आपको पता भी नहीं चलेगा, आपकी जहाँ बातें चल रही हैं वहाँ से यस होना शुरू हो जाएगा, तुरंत पॉजिटिव संदेश मिलना शुरू हो जाएंगे। क्या करिएगा कि एक पान का पत्ता ले लीजिएगा, उसके ऊपर दोनों तरफ दोनों तरफ थोड़ा सा एक एक बूंद सरसों के तेल की लगा के उसको चुपड़ लीजिए, चौपड़ लीजिएगा, दोनों तरफ तेल लगा लीजिएगा और माता रानी के आपके घर में ही माँ दुर्गा के आगे रख के प्रार्थना करके उस पत्ते को उठा के अपने तकिए के नीचे, जो बच्चा विवाह से पीड़ित है, परेशान है, वो अपने तकिए के नीचे रख के सो जाए। और फिर अगले दिन सुबह उठ के उस पत्ते को उठा के नहा धो के और माता रानी के पास में कोई मंदिर हो तो उस मंदिर में छोड़ के आ जाना। ये काम आप एक कर सकते हैं माता रानी के तुरंत कृपा पाने के लिए। इसके साथ ही आपका मन चाहे तो किसी भी दिन, कोई भी दिन रामनवमी तक नौ पत्ते एक साथ लेकर, पान के पत्ते नौ एक साथ ले लें और माता रानी के मंदिर में अर्पित करके आ जाएं अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए। कोई लंबा चौड़ा पूजा पाठ नहीं है, आप बस प्रार्थना करें माता रानी के आगे, आपकी विनती प्रार्थना ही सुनी जाएगी, सबसे ज़्यादा आपके मन की भावना ही सुनी जाएगी। तीनों उपाय जो मैंने बताए हैं बहुत आसान है। धनिए वाला भी, नौ पान के पत्ते वाला भी, कुछ नहीं करना, अर्पित करना है प्रार्थना करते हुए। और सरसों के तेल वाला भी बहुत आसान है। हाँ, बच्चे ना हो तकिए के नीचे रखने के लिए तो माँ अपने तकिए के नीचे रख ले, सो जाए और अगले दिन अर्पित करके आ जाए प्रार्थना करते हुए। माँ की प्रार्थना तो माँ ज़रूर सुनती ही सुनती है। ये काम आप ज़रूर करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट बॉक्स में जय माता दी ज़रूर ज़रूर लिखें। Thanks for watching.